Okay so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ stocks के बारे में जो कि पोजिशनल या swing trading के लिए एक काफ़ी अच्छे लेवल पे है एंड हो सकता है कि वहाँ से एक अपसाइड मोमेंटम काफ़ी अच्छा दे दें, राइट। एंड इसके बाद हम एक बार nifty और bank nifty का भी चार्ट देख लेंगे एंड उसके बाद फिर हम stocks के ऊपर डिस्कस करेंगे कि आप मंडे के दिन यानी कि ऑन ट्वेंटी एट ऑफ अगस्त कौन से stocks आप intraday के लिए ट्रेड कर सकते हो। तो टोटल तीन चीज़ें रहेंगी, एक तो आपके पोजीशन के लिए stocks रहेंगे, एक intraday के लिए कल के लिए stocks रहेंगे और एक nifty bank nifty के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। तो पहले nifty bank nifty के ऊपर ही एक बार देख लेते हैं कि किस तरीके से रह सकता है। तो अभी वीकली चार्ट के हिसाब से आप यहाँ पे देखोगे थोड़ा सा एक इन्वर्टेड साइड पे हैमर बना हुआ है कि यहाँ पे एक नीचे से आया एंड फिर वापस से ऊपर होके हो सकता है कि अब ये नीचे की साइड ब्रेकडाउन कंटिन्यू कर दे। तो इसका मतलब क्या है कि मार्केट थोड़ा सा एक नेगेटिव साइड पे आ चुकी है। ये एक्टिवेट तभी होगा जब थोड़ा इसका लो ब्रेक करेगा, उससे पहले तक it is still in the sideways zone. पर हम ये मान के चल रहे हैं कि अगर मान लीजिए मंडे को ये नीचे की तरफ ट्रेड करता है या फिर ब्रेकडाउन देता है तो हो सकता है कि एक selling pressure हमें यहाँ पे देखने को मिले, क्योंकि विक्स भी काफ़ी कम है एंड हो सकता है इसी बहाने selling से एक विक्स इंक्रीज हो जाए यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक क्लासिकल selling पैटर्न बन जाएगा यहाँ पे। तो हो सकता है फोर्टी टू थाउजेंड तक भी ये यहाँ पे आ जाए, बट इसके लिए पहले इसको लो ब्रेक करना पड़ेगा। तो थोड़ा सा अभी अभी मामला जो है बियरिश साइड पे है। nifty अगर आप देखोगे तो थोड़ा और नीचे ये खुला हुआ है, मतलब काफ़ी एक परफेक्ट स्पेस पे है। इसने तो ऑलरेडी जैसे मतलब ब्रेक कर ही दिया है कि यहाँ पे आप देखोगे तो कंटिन्यूसली फाइव वीक्स के लिए ये रेड कैंडल तो बना रहा है, लेकिन एक ऐसा selling मोमेंटम नहीं आ रहा है जो थोड़ा एक फास्ट हो सकता है। तो ये काफ़ी स्लो था, तो हो सकता है कि यहाँ से एकदम से मंडे को अगर पॉज भी ले लिया या फिर ट्यूसडे के दिन ब्रेक डाउन किया तो हो सकता है कि थोड़ा सा और यहाँ पे नीचे आ सकता है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि एक selling मार्केट में हम बाइंग के लिए stocks देख रहे हैं, तो थोड़ा सा आपको भी यहाँ पे केयरफुल रहना पड़ेगा कि वो किस तरीके से मोमेंटम देंगे, राइट। तो अभी मैं यहाँ पे स्क्रीनर पे आ जाता हूँ। तो स्क्रीनर के ऊपर जब हम देख लेते हैं कौन सी कंपनीज आप देख सकते हो। तो मैं एक second, M K Exim, first stock is M K Exim India, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखोगे <clears throat> ये अभी 98 का प्राइस चल रहा है, क्लोज टू 100 है, टू सिक्सटी सिक्स सी आर की है, फोर्टी फोर्टीन का इसका पी है। R O E R O C काफ़ी अच्छे हैं इसके, ट्वेंटी एट थर्टी है, बुक वैल्यू ट्वेंटी फोर के थोड़ा सा ऊपर है बुक वैल्यू से, but it does not matter. इसका ऑल टाइम हाई भी एक सौ आठ का यहाँ पे बना हुआ है, राइट। तो यहाँ पे एक बार हम नीचे आ जाते हैं, charts वगैरह हम बाद में देखेंगे एक बार। तो पहले यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी अच्छा इसके अंदर पॉजिटिव चीज़ें हैं सारी की सारी एंड ये काफ़ी अच्छे प्रॉज है। बस एक ये है कि ये डिविडेंड पे आउट नहीं करता है, बट वो कोई बात नहीं, क्योंकि कंपनीज कई बार अपने प्रॉफिट्स को री इन्वेस्ट कर लेती हैं ग्रोथ के लिए, राइट। तो डिविडेंड देना कोई ज़रूरी नहीं है। तो आप यहाँ पे बाकी शेयर्स भी अगर आप देखोगे तो कोई sixteen, twenty, forty five, twenty seven, एक सौ दो, तो इस इस तरीके के पीस पे चल रहे हैं। तो हो सकता है कि एम के एग्जिम भी धीरे धीरे यहाँ पे एक अच्छा मोमेंटम करे। अगर आप यहाँ पे देखोगे प्रॉफिट मार्जिन में धीरे धीरे इंक्रीज़ हुआ है इनका, नेट प्रॉफिट भी धीरे धीरे यहाँ पे इंक्रीज़ हुआ है पिछले पाँच छः सालों में, ठीक है। तो अब मैं देखो गाइस, मैं आपको जैसे कोई स्टॉक बता रहा हूँ उसके ऊपर मैं आपको बताऊंगा कि अच्छा इस लेवल के ऊपर आप बाय कर सकते हो, ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा। लेकिन मुझे पता है कि यहाँ पे जितने हमारे व्यूअर्स हैं सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट लोग अपना स्टॉप लॉस काटेंगे ही नहीं, चाहे मैं कितने ही भी बार बोल दूँ या फिर कोई कितना भी आपको राकेश झुनझुनवाला जी आके बता दें या वॉरेन बफेट बता दें, लेकिन आप स्टॉप लॉस नहीं काटोगे, ठीक है। तो इसलिए फिर मैं जब मैं खुद ही मान चुका हूँ कि आप नहीं काटने वाले, तो मैं इसलिए कुछ कुछ जो फंडामेंटली अच्छे stocks हैं, राइट, तो मैं वही वाले आपको सजेस्ट करता हूँ ताकि आप ना भी काटो तो फिर एटलीस्ट आप उसमें बने रहो, राइट। देखो पर्सनली तो मेरे को काटना पड़ता ही है, लेकिन जैसे जैसे आप प्रोफेशनल ट्रेडर बनोगे आप भी अपना स्टॉप लॉस काटते रहोगे। लेकिन अगर आप जैसे भी अभी के स्टेज पे अगर आपको नहीं काटोगे तो फिर कैपिटल ड्रॉडाउन तो ज़रूर होगा, लेकिन ठीक है फंडामेंटली अच्छे stocks हैं तो कभी ना कभी आप ट्राई कर सकते हैं कि ऊपर आएंगे। तो यहाँ पे आप देखोगे stock price C G R, return on equity and सारे कंपाउंड ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे हैं इसके हिस्टोरिकली भी, तो काफ़ी अच्छा ये स्टॉक है। आप यहाँ पे देखोगे रिजर्व्स भी धीरे धीरे इंक्रीज़ हो रहे हैं एंड बोरोइंग्स भी चार से दो करोड़ के आसपास ये यहाँ पे आ चुकी है। तो ओवरऑल कंपनी अच्छी है। एंड एक और इस चीज़ में है कि प्रमोटर्स ने भी अपना स्टेक थोड़ा ख़रीदा है इसके अंदर। तो आप यहाँ पे देखोगे thirty three percent, twenty seven percent था, उसके बाद अभी फोर्टी वन परसेंट पे इनकी वो आ गई है। प्रमोटर्स ने शेयर जो है पब्लिक से बाय कर लिए हैं, क्योंकि पहले पब्लिक के पास सिक्सटी सिक्स परसेंट थे, अब यहाँ पे सिर्फ फिफ्टी सेवन है। तो पब्लिक से अगर पैसा जा रहा है तो फिर वो अच्छी चीज़ है, प्रमोटर को कुछ पता है न्यूज़ वगैरह के बारे में। एंड यहाँ पे एफ आई आईज़ ने भी स्टेक थोड़ा मतलब मोर और लेस सेम ही रखा है यहाँ पे अगर आप देखोगे, ठीक है। तो अभी हम इसका चार्ट देख लेते हैं एक बार कि किस तरीके से आप इसको ट्रेड कर सकते हो। तो मैं एक बार लगा लेता हूँ M K Exim India, just a second, एक बार इसको लोड होने देते हैं। हाँ, तो अब यहाँ पे देखोगे मैंने यहाँ पे एम के एग्जिम का वीकली चार्ट यहाँ पे लगाया हुआ है, अभी लोड हो रहा है। हाँ, तो आप यहाँ पे देखो कि पहले इसने ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आप देखोगे यहाँ पे sideways सा था, उसके बाद एक काफ़ी अच्छी इसने रैली दिखाई थी, उसके बाद से काफ़ी टाइम एक कंसोलिडेशन जोन में ये जा चुका है। लेकिन अब क्या हुआ है, ये अपनी जो प्रीवियस रेंज थी यहाँ पे उसके ऊपर निकल चुका है एंड यहाँ पे भी कंसोलिडेट करके एंड लास्ट वीक इसने यहाँ पे हैमर बना रखी है, राइट। तो ये ऑलरेडी एक छोटा सा ब्रेकआउट दे चुका है, लेकिन अभी सिंस ये कंसोलिडेशन रेंज में तो हमारे लिए काफ़ी अच्छे लेवल पर ये बन जाता है। तो जैसे ही ये इस लेवल के ऊपर निकलेगा, तो मैं आपको ये लेवल बता देता हूँ कौन सा लेवल है। इसका जो हाई बना हुआ है दैट इज़ हंड्रेड एंड सिक्स, तो एक सौ छः के ऊपर आप इसको यहाँ पे बाय करेंगे। मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ कि कितनी परफेक्टली यहाँ पे ये रेंज बना रखी है इसने, राइट। एंड यहाँ पे एक धीरे धीरे ऐसे करके अगर ये ब्रेकआउट करता है तो एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमें वन थर्टी फोर्टी जैसे लास्ट टाइम जहाँ से रेजिस्टेंस आई थी इस लेवल पे वन फिफ्टी तक ये जा सकता है, राइट। तो ये इमीडिएटली जाए ना जाए, लेकिन धीरे धीरे करके slow and steady it can move forward. आप यहाँ पे देखोगे कि हायर लोज यहाँ पे शिफ्ट हो रहे हैं, राइट। तो आपको हंड्रेड एंड सिक्स के ऊपर इसे बाय करना है, नीचे नाइन्टी फाइव के नीचे आप इसको स्टॉप लॉस लगा सकते हो। थोड़ा सा अगर आपको लेस एग्रेसिव लेना है तो 90 का भी आप स्टॉप लॉस लेके चल सकते हो। तो आप यहाँ पे लगभग पंद्रह रुपये का एस एल रहेगा, वन इस टू थ्री का हमारा टारगेट रहेगा, तो वो फोर्टी फाइव रुपीज़ यानी कि वन फिफ्टी का हमारा टारगेट रहेगा, राइट। तो इसका आप देख सकते हो डेली चार्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कि डेली चार्ट पे किस तरीके की मोमेंटम है, राइट। तो आप यहाँ पे देखोगे डेली चार्ट पे फ़िलहाल के लिए ट्यूसडे के दिन ये ऊपर गया था, फिर वापस नीचे आ गया था, लेकिन हो सकता है मंडे को कुछ गैप अप ओपन हो या कुछ हो, लेकिन जब तक ये हंड्रेड एंड सिक्स का लेवल यहाँ पे क्रॉस नहीं करेगा तब तक हम बाय नहीं करेंगे। तो हो सकता है कि जैसे nifty मंडे को हमने देखा कि बेरिश जोन में है तो यहाँ पे ओपन होकर ये नीचे भी आ जाए, तो इसका मतलब हमारी एंट्री ट्रिगर ही नहीं हुई, राइट। अगर जब भी ये थोड़ा बहुत रुक के मान लीजिए सितंबर एंड तक फिर वापस आके ऊपर ये ब्रेक करता है तो हम इसको बाय करेंगे। तो ऐसा नहीं है कि हमें मंडे के दिन ही इसे इमीडिएटली बाय कर लेना है, तो हमें वेट करना है कि कभी एक अच्छे लेवल पे ओपन होगा, राइट। और हो सकता है कि nifty bank nifty भी गैप अप ओपन हो जाए, उसके बाद फिर वो ऊपर जा सकते हैं, राइट। तो हमें सारे सिनेरियोज माइंड में लेके चलने हैं कि कहाँ पे एंट्री हमें मिल सकती है, तो जब तक एंट्री नहीं मिलेगी तब तक हम उसको लेंगे नहीं, राइट। तो हम नेक्स्ट स्टॉक पे आ जाते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है पैनोरामा स्टूडियोज़, राइट। तो आप यहाँ पे देखोगे कि ये नाइनटीन एटीज़ की कंपनी है, टू सिक्सटी सी आर की कंपनी है, सिक्स का भी इसका पी चल रहा है, लेकिन R O E R O C काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पे इसके कि एटी थ्री परसेंट और फिफ्टी सिक्स परसेंट, दो सौ सोलह का इसका करंट प्राइस चल रहा है, all time high is two ninety, book value थोड़ी सी फोर्टी नाइन है, कोई बात नहीं, चलता ही रहता है इतना, ठीक है। तो आप नीचे देखोगे stocks इस तरीके से कंसोलिडेशन जोन में है। यहाँ पे अच्छी बात क्या है कि कोई भी कॉन्स नहीं है, सारे ही प्रोज है। आप यहाँ पे देखोगे काफ़ी अच्छे इसके अभी फाइनेंशियल्स चल रहे हैं। तो मैं फाइनेंशियली कोई स्ट्रॉन्ग कंपनी ही आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है स्टॉप लॉस आप काटने नहीं वाले हो। और मैं बीच बीच में इसलिए बोले जा रहा हूँ क्योंकि आपको एक थोड़ी आदत बने स्टॉप लॉस काटने की, बट लेकिन लोग काटते नहीं और फिर बोलते हैं कि यार थोड़ा सा नीचे चला गया। ऑल्दो हमारे stocks रेयरली नीचे जाते हैं जो भी मैंने सजेस्ट किए। तो आप यहाँ पे देखोगे कि दो आठ पैंतीस फोर्टी टू, तो काफ़ी अच्छा नेट प्रॉफिट यहाँ पे इंक्रीज़ हो रहा है। बीच में कोरोना के टाइम पे ये थोड़ा सा नीचे आ गया था। ओवरऑल इसका stock price C G R C A G R सारी चीज़ें अच्छी हैं। बोरोइंग्स भी इसने ठीक ठाक ले रखी है, लेकिन इसके रिजर्व्स भी जो है इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। यहाँ पे बोरोइंग पहले सेवेंटी फोर थी, फिर फोर्टी थ्री हो गई, तो थोड़ा सा इसने डेट भी रिड्यूस किया है, तो ये एक अच्छी चीज़ है हमारे लिए। एंड नीचे अगर आप देखोगे इसमें भी प्रमोटर्स जो है थोड़ी बाइंग कर रहे हैं। सिक्सटी सेवन परसेंट था पहले इनके पास, अब seventy two seventy three percent हो गया। पब्लिक से इन्होंने पाँच परसेंट का stocks इन्होंने ख़रीदा है। तो ये फंडामेंटली भी काफ़ी अच्छी कंपनी है एंड अभी एक अच्छे लेवल पे लग रही है। तो मैं आपको एक बार चार्ट भी दिखा देता हूँ, पैनोरामा स्टूडियोज़, आई थिंक यही कंपनी है। तो एम के एग्जिम हमारा फर्स्ट स्टॉक था, सेकंड इज़ पैनोरामा स्टूडियोज़. ये पता नहीं थोड़ा सा लेट लोड हो रहा है आज, I don't know what is the issue.
तो थोड़ा सा एक बार वेट करते हैं, तब तक के लिए आप लाइक और शेयर कर सकते हो वीडियो को एंड कमेंट में मेंशन कर सकते हो अगर आपने पिछले हमारे जो तीन stocks मैंने दिए थे आपको, आंध्र पेपर, रोटो पंप्स और आई थिंक एक और था बीटा ड्रग्स, हाँ, तो ये तीनों के तीनों stocks हमारे दो दिन में ही टेन टेन परसेंट का मूव इन्होंने दिखा दिया था। तो काफ़ी अच्छी चीज़ थी, आप उसमें कमेंट में मेंशन कर सकते हो अगर आपने भी बाय किया था उसको। तो तो एक बार मैं इसको रिफ़्रेश कर लेता हूँ, ये पता नहीं शायद इंटरनेट स्लो चल रहा है अभी, एक सेकेंड, आई थिंक ये लोड होता रहेगा। इसको एक बार फायर्स पे अगर हम देख लेते हैं, the system has been idle for a long time. अच्छा, तो यहाँ पे अगर पैनोरामा स्टूडियोज लगा लें, हाँ यहाँ यहाँ पे आई थिंक इसको खुल जाना चाहिए, ठीक तो आ रहा है पर हाँ ठीक है। तो ये पैनोरामा स्टूडियोज़ मैंने लगा लिया है, यहाँ पे डेली चार्ट है, पहले एक बार इसको वीकली पे हम देख लेते हैं। तो आप यहाँ पे देखोगे कि एक काफ़ी अच्छे लेवल पे है। पुराने टाइम में आप देखोगे कि अपर एंड अपर लेवल पे इसने यहाँ पे फिर से ब्रेकआउट दिया था इस लेवल से, एंड उसी के आसपास ये आके हैमर कैंडल की कंसोलिडेशन बना रहा है। तो एक यहाँ पे इसने रेंज डिफाइन कर दी है, तो हम जब भी इस रेंज के ऊपर निकलेगा तभी हम इसको बाय करेंगे। तो यहाँ पे इसका जो हाई प्राइस है अराउंड टू थर्टी के आसपास है, तो टू थर्टी के ऊपर जैसे ही ऊपर निकलता है, टू ट्वेंटी एट है सॉरी, हाँ, तो टू थर्टी के ऊपर हम इसको मान लेते हैं जस्ट फॉर अ बफर। तो टू थर्टी के ऊपर हम इसको लेंगे एंड टू फिफ्टीन के नीचे का हमारा इसमें एस एल रहेगा दो सौ दस मान लो, ठीक है। तो आपका यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ का एस एल है and all all time high का हमारा इसके अंदर टारगेट रहेगा, क्योंकि अब यहाँ पे देखोगे कि पुराने यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दिया था, वहीं से ये अब कंसोलिडेट कर रहा है एंड हो सकता है कि यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद ये ऊपर की तरफ एक मोमेंटम अच्छा दिखा दे। एंड फंडामेंटली हमने देख लिया था कि प्रमोटर्स भी कंपनी को बाय कर रहे हैं, तो एक अच्छी कंपनी है। पहले के टाइम पे ये काफ़ी नीचे थी, लेकिन अब धीरे धीरे ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकती है, राइट। लास्ट स्टॉक हम देख लेते हैं लॉर्ड्स क्लोरो एल्कली, ठीक है, लॉर्ड्स क्लोरो एल्कली ये एक्चुअली थर्सडे के दिन मैं बाय करना चाह रहा था, लेकिन फिर मैंने सोचा कि वीकली क्लोजिंग का वेट करता हूँ, लेकिन ये उसी दिन ऑलरेडी है यहाँ पे टेन परसेंट का इसने मूव दिखा दिया। तो कई बार होता है कि स्टॉक मिस हो जाते हैं, लेकिन अब कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीक भी हम इसे बाय कर सकते हैं, बस थोड़ा एसएल बड़ा हो जाएगा। तो चार सौ करोड़ की कंपनी है, तेरह का पी इसके अंदर चल रहा है, फोर्टी एंड थर्टी का आर ओ सी आर ओ ई है, बुक वैल्यू सिक्सटी सेवन के आसपास है। तो हम यहाँ पे आप नीचे देखोगे कि काफ़ी अच्छा इसने कंसोलिडेशन पैटर्न बना रखा था काफ़ी टाइम से। चलो चार्ट में बाद में दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे पहले प्रॉस को अगर डिस्कस करें, काफ़ी अच्छे सारे इसके फाइनेंशियल्स है। यहाँ पे बस ये है कि डिविडेंड पे आउट नहीं कर रहा है, तो that is not one of our issues. और कोई अगर ग्रेव सिचुएशन होगी तो हम देखेंगे। यहाँ पे पी देखो ये थोड़ा नीचे चल रहा है, कुछ कुछ कंपनीज का और भी नीचे है, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ कंपनी और भी अच्छे ऊपर है, गुजरात अल्कलीज जैसे हैं। तो लॉर्ड्स क्लोरो जो है फंडामेंटली थोड़ी अच्छी कंपनी है एंड I think इसको थोड़ा और ऊपर प्राइस होना चाहिए था। तो यहाँ पे इसके फाइनेंशियली फंडामेंटली भी आप देखोगे कि अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे कर रही है। शेयर कैपिटल सेम रहा है, रिजर्व्स जो है इसके इंक्रीज होते हैं, पहले तो दस बारह करोड़ के आसपास था, अब यहाँ पे वन फिफ्टी सी आर के आसपास आ गया है। पहले लोन भी जो थे सिक्सटी सेवेंटी सी आर के थे, अब सिर्फ बाईस करोड़ का लोन बचा हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, कंपनी जो है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग होल्ड पे चल रही है। अभी प्रमोटर्स ने भी कुछ ना कुछ बाइंग करी है, सिक्सटी एट परसेंट पे था, अब सेवेंटी फोर पे आ चुके हैं। एंड डी I I's ने भी, डी I I's चलो कांस्टेंट ही है ये, लेकिन पब्लिक से जो पैसा है वो वापस से लिया गया है, तो मतलब प्रमोटर्स थोड़े कॉन्फिडेंट है स्टॉक को लेकर। तो अब एक बार हम देख लेते हैं कि Lords chloro alkali N S E पे, I think ये बी एस सी का ही stocks है, इसमें खुलेगा नहीं। हाँ, तो ये स्टॉक जो है बी एस सी का ही है, तो आप इसको यहाँ पे देख सकते हो, ये काफ़ी अच्छा पहले इसने मोमेंटम दिखाया था, फिर यहाँ पे स्लो एंड स्टेडी इसको नीचे लेके आए थे, फिर वापस एक जंप थी, लेकिन अब यहाँ पे वापस इतनी कंसोलिडेशन हुई है, यहाँ पे जुलाई से लेकर अब तक कोई मोमेंटम नहीं हुआ था, राइट। तो मेरे को काफ़ी ये था इसमें बाय करने का। यहाँ पे देखो कि इसने एक ग्रीन कैंडल बनाई है, तो हो सकता है इस जैसा एक मोमेंटम हो जाए कि जैसे यहाँ पे था, एक बार इसने स्पाइक दिया, एटलीस्ट एक स्पाइक तो दे, तो मतलब हमारे पास एक चांस है पैसा बनाने का। यहाँ पे दो सौ तक भी अगर स्पाइक देता है तो भी तीस रुपये यहाँ पे कमाने के लिए, that is around fifteen percent और समथिंग। तो फिफ्टीन परसेंट अगर वीक में आ जाए तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी अगर हो सकता है कि ऊपर जाके ये रुकने के बाद ब्रेकआउट ही दे दे, तो वी नेवर नो कि क्या हो सकता है। But what we know is कि हम अपना स्टॉप लॉस कैसे मैनेज कर सकते हैं। ऑल्दो आप लोग स्टॉप लॉस काटोगे नहीं, बट यहाँ पे इसके नीचे जो है हम वन फिफ्टी के नीचे का स्टॉप लॉस रखेंगे, दैट इज़ वन फोर्टी टू. तो यहाँ पे बस एस एल थोड़ा सा बड़ा हो गया, लेकिन अगर आप डेली चार्ट में देखोगे तो मैं इसको थर्सडे के दिन भी देख रहा था कि यहाँ पे था वो थर्सडे के दिन, यहाँ पे भी एक काफ़ी अच्छा लेवल बना हुआ था, तो चाहते तो यहाँ पे ही बाय कर सकते थे। यहाँ पे इस तरीके से डब्लू पैटर्न बनाए तो काफ़ी अच्छा क्लासिकल ब्रेकआउट यहाँ पे इसने दिया है। बट एनीवेज थोड़ा सा कभी कभी लेट हो सकता है, तो आपका एस एल ज़्यादा लग रहा है तो आप इस कैंडल का ही एस एल मान सकते हो बजाय कि इसके। तो यहाँ पे वन फिफ्टी का आप वन फिफ्टी फोर का एस एल आप यहाँ पे ले सकते हो एंड वन सिक्सटी नाइन के ऊपर आप इसको बाय कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छे लेवल पे यहाँ पे दिख रहा है, काफ़ी अच्छी इसने कंसोलिडेशन दिखाई है, काफ़ी टाइम से, काफ़ी टाइम रुका हुआ था, अब मोमेंटम करने का टाइम आया है तो अब ये कर भी रहा है। तो बस थोड़ा सा हम लेट हो गए हैं इस पार्टी में, बट एनीवेज आप एस एल थोड़ा मैनेज करके, अगर आपने यहाँ पे दस बारह रुपये का एस एल लेके तीस रुपये भी पकड़ ले तो भी वन इस टू टू का आर आर यहाँ पे बन जाता है। बाकी अगर ऑल टाइम हाई पे अगर ये जाता है, क्योंकि हमें नहीं पता कि किस तरीके से होगा, देखो इस तरीके के मोमेंटम हो जाते हैं इसके अंदर कभी कभी कि गैप गैप कर करके एकदम से इतना भाग जाता है ये, आप पकड़ ही नहीं पाओगे, एकदम से ऐसे भाग जाता है, एकदम से भाग जाता है। लेकिन नीचे आने के लिए थोड़ा स्लो स्लो ये आ रहा है, तो मतलब आपके पास एम्पल अपॉर्चुनिटी रहेगा अगर नीचे आने को रहेगा, लेकिन ऊपर भागने के लिए ये हो सकता है कि काफ़ी अच्छा मोमेंटम कर सके। वन एट्टी तक भी चला जाता तो भी आपको एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल सकता है।
तो आप इस स्टॉक को रख सकते हो। तो फिर हम एक बार देख लेते हैं कौन से हमारे stocks थे। पहला था लॉर्ड्स क्लोरो एल्कली, सेकंड हमारा था एम के एग्जिम इंडिया एंड एक पैनोरामा स्टूडियो, ठीक है। एम एम पी एल कर लो इसको आप, ठीक है, एम पी एल। तो हमने एम पी एल के stocks ले रहे हैं हम, ठीक है। तो एम पी एल आप इसको दिमाग में रखिएगा, तो मंडे के दिन जैसे ही कोई भी ब्रेक करता है तो आप इसको माइंड में रख सकते हो। तो एक बार nifty हमने डिस्कस कर लिया था, nifty और bank nifty थोड़ा बेरिश टेरिटरी पे, तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि नेगेटिव साइड में मार्केट शिफ्ट हो चुका है, ओके। तो उसके हिसाब से भी क्वांटिटी को थोड़ा कंट्रोल में रखना अगर आप stocks बाय करते हो। बाकी देखते हैं। तो मंडे के दिन देख लेते हैं intraday के लिए stocks कौन से। अदानी एंटरप्राइजेस काफ़ी अच्छे लेवल पे लग रहा है, यहाँ पे एक ब्रेकडाउन हो सकता है क्योंकि यहाँ पे एक फेक ब्रेकडाउन यहाँ पे इसने दिया था, फिर वापस से कुछ पेनल्टी वगैरह लगी थी, अट्ठाईस हज़ार की तो पेनल्टी लगाई थी सेबी ने, उसके चक्कर में अट्ठाईस सौ करोड़ से ज़्यादा का यहाँ पे selling आ चुका है ओवरऑल अदानी stocks में, ठीक है। तो अट्ठाईस हज़ार तो कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, बट ठीक है, कुछ भी अगर न्यूज़ आ रही है तो हमें उसके लिए देखना पड़ेगा। तो ये selling pressure में यहाँ पे रह सकता है। अदानी पोर्ट्स का भी सेम है, लेकिन थोड़ा सा मोमेंटम ज़्यादा कर चुका है, तो अदानी एंटरप्राइजेस अभी थोड़े लेवल पे अच्छे लग रहा है, तो अदानी एंटरप्राइजेस को आप selling के लिए यहाँ पे देख सकते हो। नेक्स्ट आ जाते हैं अपोलो हॉस्पिटल पे, थोड़ा मिडल रेंज में कोई लेवल मेरे को लग नहीं रहा है इसमें। एशियन पेंट्स यहाँ पे काफ़ी अच्छा मोमेंटम इसने दिया है, ये हमने फ्राइडे को भी डिस्कस किया था Telegram ग्रुप पे कि आप इसको बाइंग के लिए देख सकते हो। तो थर्सडे को मैंने ये दिया था एंड अगले दिन काफ़ी अच्छा इसने मोमेंटम दिया था, राइट। तो अभी हमने जैसे पहले ये स्टॉक ट्रेड कर लिया तो अब छोड़ो इसको, वापस से क्या देखना, वैसे हो सकता है बाइंग के लिए चला जाए पर हम इसको अब नहीं देखेंगे। एक्सिस बैंक थोड़ा सा ऊपर बना हुआ है यहाँ पे, I don't know भाई, बट अगर bank nifty नी, नीचे आता है और अगर ये भी गैप डाउन खुल जाता है तो ये भी एक selling pressure में यहाँ पे आ सकता है। और बजाज ऑटो ये काफ़ी अच्छे लेवल पे है, इसको आप selling के लिए देख सकते हो। अगर आप यहाँ पे देखो एक क्रूशियल लेवल है यहाँ पे, तो एक इन्वर्ट हेड एंड शोल्डर का इसने हेड एंड शोल्डर का यहाँ पे पैटर्न बना रखा है, तो मंडे के दिन अगर ये नीचे की तरफ निकलता है तो आप इसको selling के लिए देख सकते हो। Bajaj Auto and Adani Enterprises for selling. Bajaj Finance भी अभी लग नहीं रहा है स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग अगर देता तो हम इसको देखते हैं। बजाज फिनसर्व एक अच्छा लग रहा है कि एक आने वाले ऊपर लेवल तक जा सकता है फिफ्टीन थर्टी के आसपास तक, तो यहाँ पे अभी बीस तीस रुपये का मोमेंटम इधर पेंडिंग है हमारे लिए, ठीक है। थोड़ा सा शोर आ रहा है तो उसको आप थोड़ा इग्नोर कर सकते हो। नेक्स्ट आता है बी पी सी एल, कोई अच्छा लेवल इसमें लग नहीं रहा मेरे को। नेक्स्ट आ जाते हैं भारत फोर्ज के ऊपर, नहीं भारती एयरटेल है सॉरी। तो भारती एयरटेल भी काफ़ी अच्छे लेवल पे है, यहाँ पे इसने ब्रेकडाउन तो किया नहीं है, लेकिन इनफैक्ट यहाँ पे हैमर बना के रिवर्स हो चुका है, तो हो सकता है कि मंडे के दिन पे एक अच्छी काफ़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिले। तो भारती एयरटेल हम बाइंग के लिए देखेंगे, अदानी एंटरप्राइजेस selling के लिए देखेंगे एंड बजाज फिनसर्व भी हम इसको बाइंग के लिए देख सकते हैं, ठीक है। तो अभी हमने तीन चार stocks यहाँ पे फिगर आउट कर लिए हैं कि हम कौन से stocks ट्रेड करेंगे, और आप चाहे ना भी देखो ये तीन भी मोर देन इनफ है। बाकी मैं आपको nifty 50 के सारे स्टॉक दिखाई देता हूँ। ब्रिटानिया काफ़ी टाइट रेंज में जिस साइड ब्रेकआउट करेगा हम उधर ट्रेड लेंगे। अप साइड का मेरे को थोड़ा ज़्यादा लग रहा है। सिप्ला भी हमने डिस्कस किया था, अगर आप देखोगे कि ये यहाँ पे काफ़ी अच्छा मोमेंटम इसने यहाँ पे दिया है, तो हो सकता है कि छोटी सी कैंडल बनी है एक और फॉलो थ्रू मिल जाए। वैसे बड़ी कैंडल बननी चाहिए थी, पता नहीं क्यों नहीं बना।
एंड नेक्स्ट है कोल इंडिया, लेवल पे है पर ठीक है, कोल इंडिया में ट्रेड करता नहीं हूँ। डीएस लैब भी थोड़े छोटी सी रेंज में है। देखो selling काफ़ी अच्छे से आ सकती है। डॉक्टर रेड्डी यहाँ पे काफ़ी गिरना शुरू हो गया। मैंने आपको सिक्सटी फाइव हंड्रेड या सिक्सटी फोर हंड्रेड की कॉल आपको बताई थी कि आप दस या बारह रुपये पे इसको सेल कर सकते हो। ये शायद अगस्त के मिड की बात है, इधर के आसपास की। तो उसके बाद से अभी काफ़ी अच्छा उसमें के अंदर भी प्रीमियम डीके हो गया होगा, तो हो सकता है ये नीचे आ जाए। काफ़ी अच्छी इसने रैली दिखाई थी, तो अब थोड़ा बर्न आउट हो गया है स्टॉक भी, तो देखते हैं। आयशर मोटर काफ़ी अच्छी क्लोजिंग यहाँ पे दे रखी है, मतलब अच्छी तो नहीं, बस sideways रेंज में इस यहाँ पे बना हुआ है। तो हो सकता है चार पाँच दिन से पूरे वीकली यहाँ पे कहीं नहीं गया, तो अब अगले दिन कहीं पे जा सकता है। तो जिस साइड ब्रेकआउट करेगा तो हम इसको वहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। ग्रासिम इंडस्ट्रीज़ कोई अच्छा लेवल मेरे को लग नहीं रहा है इसके अंदर। एस सी एल टेक भी मिडल में ही है कहीं ना कहीं। H D F C bank ने देखो यहाँ पे ब्रेक डाउन कर लिया। ये हमने थर्सडे को डिस्कस किया था कि कर सकता है ब्रेक डाउन, एंड इसने किया भी। थर्सडे को नहीं, वेडनेस आई थिंक वेडनेसडे, पता नहीं अब मेरे को याद नहीं है, पर मैं ये करता कि लेवल काफ़ी क्रूशियल है। यहाँ पे अगर नीचे गिरता है तो ये selling की तरफ आ सकता है, तो bank nifty को आधा यही नीचे ले जाएगा। एक्सिस बैंक ने भी अगर थोड़ा साथ दे दिया तो, तो बिल्कुल ही फिर bank nifty को रोकने वाला कोई मिलेगा नहीं। हीरो मोटोकॉर्प भी थोड़ा सा नीचे आ चुका है, पर हम बजाज ऑटो को selling के लिए ज़्यादा अच्छा से देख सकते हैं। हिंडाल्को मिडल पे है, हिंदुस्तान यूनिलीवर भी मिडल पे बना हुआ है। तो आप यहाँ पे देखोगे मैंने आपको चार पांच stocks बता दिया, उनमें से आप कोई भी तीन को वॉच लिस्ट में रख सकते हो। अगर तीनों ही गैप अप या गैप डाउन खुल जाते हैं तो हम इग्नोर करके फोर्थ या फिफ्थ स्टॉक पे चले जाएंगे। अगर वो भी नहीं होते फिर तो आपको ट्रेड मिलेगा ही नहीं nifty bank nifty में, आपको कोई ट्रेड लेना पड़ेगा। यहाँ पे भी हेड एंड शोल्डर बनना है। I T C में थोड़ा सा हो सकता है कि नीचे की तरफ आए, वापस से आप इसको एक्यूमुलेट कर सकते हो नीचे ही जब आएगा, लेकिन मंडे को आपको इसको selling के लिए रखना पड़ेगा अगर फ्लैट ओपनिंग होता है तो। indusind bank में भी कुछ नहीं है। इन्फोसिस थोड़ा लग रहा है ऊपर आ सकता है, पर अभी इतना इंटरेस्टेड नहीं है, क्लियरली नहीं जा रहा है अच्छे से। जे एस डब्ल्यू स्टील भी काफ़ी एक ब्रेकडाउन लेवल पे यहाँ पे दिख रहा है। फिर से एक आप देखो कि काफ़ी सारे यहाँ पे हेड एंड शोल्डर के पैटर्न बन रहे हैं। इसका मतलब ओवरऑल जो मार्केट ब्रेड्थ है वो थोड़ा बेयरिश साइड पे थोड़ी शिफ्ट हो चुकी है। kotak bank में थोड़ा sideways है। कोटक की मैंने आपको नाइनटीन हंड्रेड की कॉल सेल करने को बोली थी, वो भी एक अच्छे प्रॉफिट में चल रही है। एल एन टी थोड़ा नीचे आ रहा है। देखो मतलब stocks तो काफ़ी मैंने आपको बता दिए हैं जो जो आप ट्रेड कर सकते हो। बाकी जो मैं अभी कोई अच्छा लग नहीं रहा मेरे को काफ़ी टाइम से, दो तीन मैं देख चुका हूँ। नेस्ले इंडिया को मोमेंटम कर सकता है, बट इसको भी वॉच लिस्ट में रहने देंगे क्योंकि सत्रह अठारह हज़ार का ये तो बाईस हज़ार पे चल रहा है, तो बाईस हज़ार टाइप के stocks ट्रेड करना not worth it. Power grid और कोल इंडिया ये सब सिप्ला विप्ला मैं इतना ट्रेड करता नहीं। रिलायंस भी थोड़ा लेवल पे, एस बी आई लाइफ नहीं, ठीक है, इसको भी हम इग्नोर ही करेंगे। वह जब तक एक अच्छा लेवल आपको नहीं मिल जाता किसी स्टॉक में तो आप उसको इग्नोर करते चलिए। आपको ज़रूरी नहीं है जितने stocks आप फाइंड करोगे उतना अच्छा मोमेंटम करेगा। आपको एक बार सिलेक्टेड फ्यू stocks लेने हैं, चार या पाँच, उसी में आपको ट्रेड लेना है। तो अब यहाँ पे देखो टाटा कंज्यूमर एक काफ़ी अच्छे लेवल पे यहाँ पे बना हुआ था कि यहाँ पे एक अच्छी फिर से हेड एंड शोल्डर आपको काफ़ी जगह दिख रहा होगा। तो मतलब कि मार्केट ब्रेड जो है बिल्कुल ही नेगेटिव साइड पे शिफ्ट होती जा रही है। और अगर गैप अप नहीं खुला मंडे के दिन पे तो एक selling pressure हमें देखने को मिल सकता है। तो जो हमारे जो stocks हमने डिस्कस किए थे वो भी शायद ब्रेकआउट ना करे इमीडिएटली, तो हमें एक या दो वीक और वेट करना पड़ेगा उनके ब्रेकआउट के लिए।
राइट। तो ये होता रहेगा, हमें बस अपना एनालिसिस सही करना है, बस वेट करना है कब वो ब्रेकआउट करेगा। आप उसको रडार पर रख सकते हो एक अलर्ट लगा के कि किस तरीके से रह सकता है। अभी भी थोड़ा इसको टाइम है, टाइटन में भी इमीडिएटली जब नहीं करेंगे, थोड़ा मिडल में ही लेवल क्लोजिंग है, कहीं ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन सिनेरियो बनता तो, तो हम इसको देखते। यूपीएल पता नहीं काफ़ी टाइम से नीचे गिराए जा रहे हैं, बट एनीवेज मतलब मैंने लिया नहीं हुआ है, बट देख रहा हूँ मैं काफ़ी टाइम से कि 700 से अब इसको 600 पे ऐसे गिराते हुए ले आ रहे हैं। अल्ट्राटेक सीमेंट भी एक अच्छा ब्रेकडाउन कर सकते हैं, यहाँ पे भी हेड एंड शोल्डर आपको दिख रहा होगा। विप्रो तो धीरे धीरे करके ऊपर ले जा रहे हैं आप, शायद थोड़ा सा नीचे आया था ये फ्राइडे को, एक सेकंड, हाँ तो ये नीचे की तरफ यहाँ पे क्लोजिंग इसने करी हुई है, बट कोई ढंग का लेवल मुझे लग नहीं रहा है, तो राइट ठीक है। इतने ही हमारे stocks से सारे मैंने डिस्कस कर लिए हैं, तो आप चार पांच stocks को नज़र में रख सकते हो। Adani enterprises, Bajaj auto, Bajaj Finserv and Divi's lab, doctor Reddy एक selling के लिए था। तो हमने चार पांच stocks यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। बाकी आप वीडियो को फिर से अगर आप देखोगे तो जिस जिस stocks मैंने बताया उनको आप रेडार पर रख सकते हो, तो किस तरीके से वो रहेगा, ठीक है। एंड यहाँ पे हम एम पी एल लेके चलेंगे, एम पी एल ऐप नहीं, एम पी एल यहाँ पे एम, एम के एग्जिम हो गया, पी से पैनोरामा स्टूडियो, एल से लॉर्ड्स क्लोरो एल्कली। तो एम पी एल के stocks आपको अभी बाय करने रहेंगे जब भी वो ब्रेकआउट करेंगे, राइट। तो I think that's all for today guys. And अगर वीडियो अच्छा लगा है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हमारे अब नाइन, नाइन एटी समथिंग कुछ सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, बस धीरे धीरे हम थाउजेंड की तरफ आ रहे हैं, तो आप ही इधर तक लेके आए हैं, तो थोड़ा सा और आप इसको लाइक एंड सब्सक्राइब करवाइए अपने दोस्तों से, फ्रेंड से, फैमिली से, ताकि हम भी एक थाउजेंड लेवल तक हमारा स्टॉक जो है वो पहुंच जाए, ठीक है। अभी हम ज़ीरो से शुरू किया था, जो stocks में अभी काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी आ रही है, तो थाउजेंड का मार्क हम टच करने वाले हैं। वहाँ से selling pressure नहीं आना चाहिए, ब्रेकआउट आना चाहिए, राइट। तो that's all for today guys and thank you for watching.